सूरिय ग्रमान्ट का सबसे महत्वपून ग्रह है। वैसे तो यह तारा है लेकिन हम इसको जो है वह ग्रह ही मानते हैं। तो इसको प्रभल करने के लिए सबसे पहले तो इसका रेगुलर मंत्र जाप होना चाहिए। इसका मंत्र है ओम क्राम हरीम हरोम सह सूर्यय नम्हा। इसका जो है रेगुलर जाप करिये। बिना विलम जो है किसी ब्रेक के रोज करो इसको एक सो आट पार। यह कम से कम है। इसको ज्यादा बार भी किया जा सकता है। उससे सूर्य की प्रभलता और ज्यादा पड़ेगी। सूर्य को प्रभल करने के लिए जब आप मंत्र का जाप करें। तो वो आपको कम से कम खुद को सुनाई दे रहा होना चाहिए। तब ही उसका कोई लाब है। अगर वो आपको खुद को सुनाई नहीं दे रहा है तो उसको कोई लाब नहीं है। आपको उसको जो है इस तरह से जाप करना है कि आपको सुनाई दे क्योंकि जब ऐसा होगा तो इस मंत्र से क्रियेटिड जो वाइप्रेशन से हैं वो आपके औरा में आसपास पहलेंगी। जिससे की औरा की जो सुर्य की रश्मियों को एब्जॉब करने की शमता है वो बढ़ जाएगी। आप यहां पे एक चीद पहुत ज्यादा क्लैरिफाइव करने की जुरूद है कि सूर्य की रोश्नी में सूर्य की रोष्णी नहीं सूर्य की कोस्मिक रेस होा唱त्य के नौमल किरने यह उनून प्रभाव रात के समय भी रहता है। ऐसा नहीं है कि अगर कोई बैस्चा रात के समय जन्म ले रहा है तो उसके ऊपर सूर्य को कोई प्रभाव नहीं है, सब रहे हो नहीं है। जो सूरे का प्रभाव है वो तो देनरात है और वो सूरे की कोस्मिक रेस का प्रभाव है जो सूरे की रोशनी का प्रभाव है वो तो अब कोर्स जब सूरे निकला हुआ होगा तभी होगा लेकिन उसका हमारे जोतिश के साथ कोई बहुत बड़ा जो है लेना देना नहीं होता है तो सबसे पहले तो आ हैं प्धाइना ज्यादा करेंगे अन्ठागी कि आ सब्सक्राइब इस्वेक्षार और अव्यूर्टॉ और दूसरा इसके लिए आपको सूर्य का रभिद कर पहने शरे का प्रॉसेस को षी रोपता है अगर सूरे प्रभवव तो व्यक्ति की एजिंग जो हो जाती है इसलिए सूरे का रत में एजिंग प्रोसेस को भी रूपता है सोरे का सबसे बढ़ीया रज है वह तो रूडी है जिसे में संस्कृइट ूजन मानिक अम इस को कारी चरूह की ही कि यह हम इसको चालिस रती किस रती पचास रती का भी रिकॉमेंट करते हैं एजिंग प्रोसेस को रूपने की और भी कई पार जब सूरे कमजोर होता है उसके कारद से कई तरह की प्रॉब्म सारी होती है तो इसका इस्तमाल बड़े साइस भी किया जाता है कि अगर आपको किसी समय मान लीजें इतना बजट ना रखें कि मैं आप सूरे का रत्न रूबी प्रीदे तो उसका उप्रतन है तो इसे हिंदी में पामड़ा बुआ जाता है वो भी पहन सकते हैं लाल रंगी तुर्मुली पहन सकते हैं यदे पी अच्छी लाल रंगी तुर् सूरे के रत्ने के लिए आपको बुड का मैं देना चाहिए झाउरि यूटि मृत ज्यादा साहिठ इसके साथ मैं आपको जो करना चाहिए अपनी जेब में हमेशा लाल रंगी रमाल रखना चाहिए और लाव लाल रंग की मौली बांगने चाहिए, जाए तर जो मौली बजार में मिलती है, वो और्णज कलर की होती है, लेकिन सूरे के लिए जब आप बानेगे तो लाल रंग की होनी चाहिए, इसके साथ में कुछ समय दिन में एप पांच मिनट, सूरे की रोशनी में खड़े हूए या वो अधने बैठेंगे। इस से आपके सूर्य है, वो प्रबल होगा। आपके सूर्य को प्रबल करने में यह इसामेशा सहाइक रहेगा। जो प्रबल सूर्य है वह बहुत तरह किलाबर सोक्ति अपया है। इसको प्रबल करने के लिए आपको regular कुछ दान भी देने चाहिए गुड के सिवाए भी गुड के सिवाए इसमें दान दिये जाते वो गुड और मूफली को मिलाके जो पटी से मिलती है जो हम कई भाली के आसपास काते हैं वैसी पटी जो है वो regularly हर रभवार के दिन दान में देने चाहिए, और बर्गद के पेड के नीचे दिया जलाया जाता है इसके लिए, उससे भी सूरे प्रबल होता है, और सूरे की शक्ती बढ़ जाती है। सूरी की शक्ति को बढ़ाने के लिए एक और कारे बहुत लोग करते हैं, और वो है लाल चंदन का तिलक लगाना, तो लाल चंदन का तिलक लगाईए वो आपके सूरी को प्रबल करने में बहुत हद तक सहाख रहेगा, इन सब चीज़ों को रिगुलरली करेंगे, तो आपका स सूरी जो है प्रबल होगा, स्ट्रॉंग होगा, और जितना ज्यादा सूरी प्रबल होगा, उतना ही ज्यादा आपको जीवन में काम्याभी मिलेगी, सक्सेस मिलेगी, इसके लिए सूरी की इमेज को ध्यान में रखके, सूरी को देखके लिए, सूरी की इमेज को ध्यान में रखे उसके लिए उसके ऊपर अप मेडिटेशन भी कर सकते हैं नेगलों बेसिस पर